दोस्तों, आपको वेलकम करता हूँ Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको जो देखूँगा न्यू china kit इंस्टॉल करने का बाद और टीवी ऑन करने का समय china kit का एक कंपनी नाम लिखा देखा जाता है। तो आपको एक बार ये टीवी को ऑन करके स्टैंड बाई मोड से ऑन करके आपको दिखाता हूँ, आप फॉलो कीजिए। टीवी ऑन करने का बाद स्क्रीन पर देखिए, ये देखिए, ये एक लिखा ग्लैडिक्स, ये लिखा देखा जाता है। तो दोस्तों, तो मान लो ये जो टीवी का कैबिनेट है, ये वीडियोकॉन कंपनी का चैलेंजर टीवी है, ठीक है, चैलेंजर टीवी है। तो दोस्तों, अब ये चैलेंजर भी लिख सकते हो और वीडियोकॉन भी लिख सकते हो, आप फिलिप्स सोनी कुछ भी डिस्प्ले पर लिख सकते हो। तो कैसे लिखा लिखा जाता है इसको ऊपर ये video है, ठीक है दोस्तों। तो दोबारा आपको देखा तो मैं स्टैंड बाई से टीवी को ऑफ कर देता हूँ और ऑफ करने के बाद दोबारा मैं स्टैंड बाई से ऑन करता हूँ। आप ध्यान से देखिए, स्क्रीन पर देखिए, ये जो लिखा देखा जाता है ये आपको कैसे चेंज करे। तो चलिए, इसके ऊपर ये video है, आप शुरू से लास्ट तक देखिए, न्यू टेक्नीशियन को बहुत काम आएगा। तो दोस्तों, इसीलिए आपको एक नंबर रिमोट लेके नंबर दबाना पड़ेगा। तो दोस्तों, रिमोट ज़रूरत होगा, पैनल से नहीं होगा। तो फर्स्ट ये जो स्क्रीन है, ये स्क्रीन को आपको एवी मोड पर रखना पड़ेगा। आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए, ये एवी ऑटो, ठीक है, ये देखिए एवी ऑटो, एक्चुअली एवी मोड पर है, तो आपको एवी मोड पर ही रखना पड़ेगा। रखने का बाद आपको जो नंबर पुश करना पड़ेगा रिमोट लेके, आपको दिखाता हूँ। फर्स्ट मेनू, उसका बाद सिक्स फोर एट थ्री। तो दोस्तों देखिए, जब मैं सिक्स फोर एट थ्री दबाया, ये लिखा देखा जाता है। तो दोस्तों, ये सर्विस मोड, ये अलग से एक सेटिंग मोड है, ये लोगो सेटिंग मोड है। ये चार्ट को हटाने के लिए रिमोट का जो डिस्प्ले बॉटम है, ये डिस्प्ले बॉटम आपको पुश करना पड़ेगा। तो मैं पुश करके दिखाता हूँ। डिस्प्ले बॉटम पुश करने के बाद ये चार्ट गायब हो जाता है। तो दोस्तों, दोबारा आपको पुश करके दिखाता हूँ, ये चार्ट को ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए, मेनू, उसका बाद सिक्स फोर एट थ्री। देखिए, जब मैं दबाता हूँ ये चार्ट ओपन हो जाता है। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ पर ऑन, वन, साइज, ये कूल जो लिखा है, ये कलर ऑप्शन है और ये मूव ऑप्शन है, ठीक है। और ये एक लाइन सेटिंग करने के लिए ऑप्शन है और ये ऑफ टू, ये दो नंबर सेटिंग ऑप्शन है। ये दोनों ही आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो दोस्तों, ये जो अलग-अलग ऑप्शन है, ये मूव पर अभी मैं सिलेक्ट करके रखा है। तो ये जो ऑप्शन आप चेंज कर सकते हो किस तरह, रिमोट का जो मेनू बॉटम है, ठीक है, ये मेनू बॉटम जब आप दबाएगा, देखिए ये जो मूव ऑप्शन ये ऑफ पर चला गया। उसका बाद ये देखिए मेनू ऑप्शन को दोबारा दबाने के बाद ये ऑन ऑप्शन पर आ गया। उसके बाद मेनू बटन को मैं बार बार पुश करता हूँ, आप फॉलो कीजिए। ये जो सिलेक्ट ऑप्शन ये चेंज हो जाता है। जब मैं मेनू बटन पुश करता हूँ ये चेंज हो जाता है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए ये ऑफ है और ये जो ऑन है एक्चुअली ये ऑन ये लाइन सेटिंग करने के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट आपको ये चेंज करके दिखाऊंगा ये कैसे चेंज होता है। तो दोस्तों ये चेंज करने के लिए आपको मेनू दोबारा दबाना पड़ेगा। मेनू दबाने के बाद आपको ये वन को सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। जब वन सिलेक्ट हो जाएगा उसका बाद ये रिमोट का जो ये जो चारों बॉटम है, ठीक है, ये बॉटम से आप ये सेट कर सकते हो, ठीक है। ये प्रोग्राम माइनस जो बॉटम है ये फर्स्ट देखिए मैं पुश करता हूँ, ये देखिए प्रोग्राम माइनस जो बॉटम में पुश किया तो ये जो चाइनीज़ वाला लेखा आ गया। और प्रोग्राम प्लस बॉटम में पुश करता हूँ, देखिए प्रोग्राम प्लस पुश करने के बाद ये एक डॉट जो लिखा ये आ गया। दोबारा मैं प्रोग्राम प्लस पुश करता हूँ, देखिए जीरो आ गया, ठीक है। तो उसका बाद मैं फिर भी volume sorry program minus push करता हूँ, देखिए। और उसके बाद ये जो वॉल्यूम माइनस और प्लस ये मैं वॉल्यूम प्लस चेंज करता हूँ, देखिए ये वॉल्यूम प्लस चेंज करता हूँ, लेकिन कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं देखा जाता है क्योंकि ये जो कलर है ये कलर चेंज करने के बाद वो सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको ये मेनू बॉटम, ठीक है, ये मेनू बॉटम पुश करता हूँ, ठीक है। देखिए मेनू बॉटम जब मैं पुश किया ये साइज पर चला गया और उसके बाद मैं कलर पर आपको लेके जाता हूँ, ठीक है। देखिए मेनू बॉटम पुश करके देखिए कलर मैं सिलेक्ट किया और उसका बाद ये वॉल्यूम प्लस माइनस कुछ भी आप पुश कर सकते हो। वॉल्यूम मैं पुश करता हूँ और इसका जो रेड कलर देखिए ये अलग सा कलर हो गया, ठीक है। और दोबारा मैं चेंज करता हूँ, ये देखिए अलग सा कलर हो गया। और तीसरा बार मैं पुश करता हूँ, देखिए अलग सा कलर हो गया। और उसका बाद भी देखिए ये अलग सा कलर हो गया। और फिर भी वॉल्यूम प्लस पुश करता हूँ, देखिए ये अलग सा कलर हो गया, ठीक है। तो देखिए उसका बाद आपको ये देखिए ये जो सिलेक्ट ऑप्शन अच्छा सा दिखने लगता है। तो फिर भी ये जो कलर मैं सिलेक्ट करके रखा है ये ऑप्शन को मैं वन पर लेके आता हूँ मेनू बटन पुश करके। देखिए मैं मेनू बटन पुश करता हूँ और देखिए वन पर मैं लेके आ, और उसका बाद आपको ये प्रोग्राम माइनस का पुश करना पड़ेगा। देखिए जब प्रोग्राम माइनस पुश किया ये पर सिलेक्ट है और प्रोग्राम प्लस पुश करके वो डॉट मैं काट देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों उसका बाद देखिए वॉल्यूम माइनस और प्लस चेंज करेगा तो ये डॉट शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। तो आइए मैं वीडियोकॉन लिख के देखूंगा, V I D E O C O N, ठीक है। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा, V I D E O C O N, ठीक है। मैं यहाँ से ही स्टार्ट करूँगा, ठीक है, वीडियोकॉन लिखूँगा। तो देखिए वॉल्यूम माइनस यहाँ पर सिलेक्ट करके रखा है वॉल्यूम माइनस। और अब देखिए प्रोग्राम प्लस चेंज करता हूँ, ठीक है, प्रोग्राम प्लस रिमोट का फर्स्ट भी लिखूँगा, इस तरह पुश करेगा तो देखिए वन टू थ्री इस तरह चेंज हो जाएगा और आपको भी लिखना होगा। देखिए मैं भी काट देता हूँ, भी, ठीक है। और उसका बाद नेक्स्ट पॉइंट को मैं सिलेक्ट करता हूँ, देखिए सिलेक्ट किया, भी आई, एक यहाँ पर आई लिखना पड़ेगा, भी आई मैं लिख दिया। और उसका बाद वॉल्यूम प्लस, ठीक है, और उसका बाद प्रोग्राम प्लस डी करना पड़ेगा, ठीक है, डी, और उसका बाद वॉल्यूम प्लस, उसका बाद ई, प्रोग्राम प्लस, ठीक है, पुश करके ई कर दिया। उसका बाद ओ, ठीक है, ओ करूँगा, ओ कर दिया। और उसका बाद सी करना पड़ेगा, ठीक है, सी, उसका बाद ओ और उसका बाद एन। देखिए ये वीडियो हो गया। तो दोस्तों जब मैं ये हो गया तो इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये कलर चेंज तो आपको दिखा दिया और ये मूव क्या है, तो जब ये सिलेक्ट हो गया आपको मेनू बटन पुश करना पड़ेगा। देखिए मैं मेनू बटन पुश किया और मूव पर ले चलता हूँ। देखिए जब मूव पर जाएगा तो ये टोटल जो लिखा है आपको सेट करने के लिए आप लेफ्ट और राइट भी शिफ्ट कर सकते हो। देखिए मैं थोड़ा सा लेफ्ट पर शिफ्ट कर देता हूँ, देखिए ये लेफ्ट पर शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। आप फॉलो कीजिए स्क्रीन पर, ये लेफ्ट पर शिफ्ट हो जाता है और इसका रेंज ख़त्म हो गया तो आप राइट पर शिफ्ट कर सकते हो। देखिए वॉल्यूम प्लस माइनस पुश करके, देखिए राइट पर, एक्चुअली आपको मिडिल पर रखना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये तो आ, ये जो वन ये वीडियो को लेखा कैसे चेंज किया ये आपको दिखाया, और ये जो लास्ट वाला नीचे वाला जो ऑप्शन ये आप करना चाहता हो तो ये सिलेक्ट करके आपका नाम भी आप लिख सकते हो, ठीक है। दोस्तों ये छोटा सा video देखने के बाद आप ये लास्ट ऑप्शन कैसे ऑन किया जाता है ये देखना चाहता हो तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, इसका ऊपर एक video मैं बना देगा और आपको ये नॉलेज में है तो आप ज़रूर कमेंट कर सकते हो। और दोस्तों ये video कैसे लगा है आपको आप ज़रूर कमेंट कर दीजिए। और इसका अंदर जो मैं न्यू किट इंस्टॉल करके देखा है पूरा ही न्यू टेक्नीशियन को लिए, न्यू टेक्नीशियन के लिए, तो दोस्तों वो video आप देखना चाहता हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर फॉलो कीजिए। और तब भी मैं ये video का ऊपर ऊपर मैं ये video का लिंक दे देगा जो चाइना न्यू नॉर्मल pcb कैसे इंस्टॉल किया जाता है। और आप अल्ट्रा स्लिम pcb कैसे इंस्टॉल करें वो video देखना चाहता हो तो ये video का ऊपर, ये video के ये साइट ये साइट आप फॉलो कीजिए, ठीक है। एक video मैं दे देता हूँ, ये video देख के आप वो video देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए लास्ट ये तो सब कुछ सेटिंग हो गया और इसका सर्विस मोड हटाने के लिए आपको डिस्प्ले बटन पुश करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए जब मैं डिस्प्ले बटन पुश कर देता हूँ तो ये हट जाता है। और उसका बाद देखिए मैं स्टैंड बाई कर देता हूँ, स्टैंड बाई कर दिया और स्टैंड बाई से ऑन करने के बाद देखिए मैं जो वीडियो कॉन लिखा है देखिए आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। Thank you video पूरा देखने के लिए।